हेलो बच्चों आपका मेरा नंबर वन एजुकेशन चैनल में स्वागत है तो अब देर ना करते हुए आगे बढ़ते हैं और आज हम जानेंगे हमारा जो टापिक है जन्तों में प्रजनान स्वसान एवण मुक्तरी जियू तो सबसे पहले हम सुर्वात करते हैं जन्तों में प्रजनान क्या होता है सबसे पहला डापिक हमारा है प्रजनान है हम जानते हैं कि सभी सजीव अपना वन्स चलाने के लिए अपने वन्स को आगे बढ़ाने के लिए संतान की उत्पत्ति करते हैं सभी जीवधारी अपने वन्स को आगे बढ़ाने के लिए संतान की उत्पति करते हैं जो प्रजनन कहलाता है प्रजनन सभी जीवधारी करते हैं प्रजनन की आधार पे जीवधारियों को दो प्रकार में बाटा जाता है नंबर एक होता है जो जन बच्चों को जन देते हैं नंबर एक है जो जन तू बच्चों को जन देते हैं को जन देते हैं तो जो जन बच्चों को जन देते हैं हम उन्हें कहते हैं इस्तंधारी जन जो जन बच्चों को जन देते हैं उन्हें गाय है भैस है कुट्ता है यह सब क्या करते हैं यह अपने बच्चों को जन्व देते हैं और अब यह इस से बनती है इस्तंधारी यह एक कोईश्चन बनता है इस्तंधारी जंद मिन्हें कहते हैं तो उसका इंसर हम क्या लिखेंगे जो जन्व अपने जैसे बच्चों को जन्व देते हैं उन्हें हम इस्तंधारी जन्व कहते हैं समझ मैं क्या ठेक अब अगला अगला आता है दूसरा जो प्रकार होता है इसका अंडे देने वाले जन्व अंडे देने वाले रहे जन जान जन को पहुता होँ आपको पता हुआ कि मारे जो आस पास में मिलते हैं वो बच्चों को न जन्व देंकर अंडे देते हैं जिसें मुर्गी, बतक, और बहुत सारे बहुत सारे बच्ची हैं जो अंडे देते हैं, ठीक है, तो अब हम यह समझेंगे अंडे देते हैं, अंडों से बच्चे कैसे बनते हैं, मुर्गी, अंडे देते हैं, रहता हैं पड़र कोस्ते हैं, है अंडों को सेते हैं, अड़ों के ओपर बैठते हैं और अंड़ों को अपने सरीर का जो टेम्प्रेचर होता है और उसके सरीर जो अंड़े होते हैं उसी के टेम्प्रेचर के अंशार अधिया जब तोड़ करके बाहर इतलाते हैं इस प्रकार अंडे से बच्चे बढ़ने की जो प्रगिपिया होती है वह होती है और उसमें यह होता है कुछ जी वह ऐसे होते हैं जो पानी के अंदर रहते हैं पानी में देते हैं अब पानी में देते हैं पानी में जब अंडे देते हैं तो इनकी सुलच्छा एक प्राक्रतिक प्रुब है जब अंडे देते हैं जैली नुमा पदार्त अंडों के आसपास होता है ताकि उनको पानी कोई नुक्सान ना पहुंचा सके और फिर कुछी जो भी मैंने मुझी के अंडों की ने रता ही थी वही प्रिक्रिया उसमें भी होती है किसे ब्रकार मों फिलने की अब जो मेझत है मेठ की बच्चों का जन कैसे होता है ये मेरक टेड़ को लोके जी सिसुबनने से पहले की वस्ता जुद्धर के बच्चों की यह से टेड़को कहते हैं और उसके बुपांतरण को या टेड़को , जह सबंसे बच्चा बड़ा होता है और उसके अका आकार बदल लियाता है उस क्रिया को हम कायांतरण कहते हैं अब यहां तक यह हम ने से लिया अंडे जेने वाले जंतों तक हम ने यह इस वीडियो में सिखा अगला कल बताया जाएगा और बागी जो हमने इतना धार पढ़ा हुआ है इसमें से आपिया वेस्टन माइब तो तिसके आप वेस्ट वीडियो को देट के मिजाएंगे